नमस्कार दोस्तों, Kelo IAS के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इस साल की जो Prelims की परीक्षा है जो कि 26 मई को है, है ना, उसको ध्यान में रख के हम लोग एक बहुत महत्वपूर्ण सीरीज़ को चालू कर रहे हैं जो कि current affairs की क्लासेस हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर current affairs से मतलब सिर्फ करंट अफेयर ना होकर के Static के जो भी टॉपिक्स current affairs के साथ लिंक हैं और current affairs को करने के साथ साथ जब हम लोग Static को करेंगे तो Static से के साथ भी ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जो बिटवीन द लाइन होते हैं, उन सबको हम लोग एक साथ एक जगह पे कवर करेंगे, ठीक है। आज हम लोग का पहला Lecture है। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा कि जैसे जैसे टाइम बदला है, 2013 में जब एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज हुआ, उस समय के जो current affairs के क्वेश्चन थे और आज के जो current affairs के क्वेश्चन हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर आप सिर्फ न्यूज़पेपर या सिर्फ मैगज़ीन इस तरीके के रिसोर्स फॉलो करके जा रहे हैं तो फिर आप मान के चलिए कि अगर current affairs के 20 क्वेश्चन भी डायरेक्ट आ रहे हैं तो आप उसमें से पाँच से ज़्यादा, पाँच भी मैं ज़्यादा ही बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैक्सिमम पाँच से ज़्यादा आप कर नहीं पाएंगे। इसीलिए आपको अब हॉलिस्टिक अप्रोच में तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है। अभी आप पूरा क्लास देखिए अच्छे से, है ना, तो आपको चीज़ों का आइडिया लगेगा कि ये कैसे होने वाला है। और दोस्तों ये जो सीरीज़ है, आज तो पहला Lecture है, हम लोग लगभग हंड्रेड क्लासेस कंप्लीट करेंगे इसके, ताकि आपका पूरा जो पूरा का पूरा तैयारी होना चाहिए, जो पूरे गैप्स हैं वो सब फिल हो जाएं, सारी तैयारी अच्छे से हो, ठीक है। वीडियोस hindi में रहेंगी, लेकिन जो टेक्स्ट है वो इंग्लिश में होगा। उसका कारण ये है दोस्तों कि जब हम लोग गूगल ट्रांसलेट या दूसरे तरीके से अनुवाद करते हैं कंटेंट को, तो प्रॉब्लम उसमें ये आता है कि फिर उसका जो मर्म होता है, है ना, जो समझ होती है, जो कॉम्प्रिहेंशन होता है, वो पूरा ख़राब हो जाता है, अर्थ का अनर्थ हो जाता है, ठीक है। तो चीज़ों को धीरे धीरे समझ के चलेंगे। आज पहली क्लास है, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जो पहला टॉपिक है, पहला टॉपिक है हमारा रेडियो ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। रेडियो ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल आपने सुना होगा, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, इससे क्वेश्चन भी आया हुआ है UPSC में। और अब हम लोग फोर जी फाइव जी के फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो हमको पता है कि वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल जैसी चीज़ होती है, ठीक है। चलिए देखते हैं ये किस बारे में है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो है ये effective long range marine communication है ना, उसके बारे में है। यानी कि जब हम लोग समुद्री यात्रा पे होते हैं, है ना, तो जो समुद्र में जो भी शिप्स वगैरह होती है उनके आपस में जो कम्युनिकेशन है उसको इन्हेंस करने के लिए, इफेक्टिव बनाने के लिए रेडियो ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसको ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट जो कि कोलकाता में है, है ना, वहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है।
तो दोस्तों यहाँ पर आप श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो पोर्ट है उसको जा कर के मैप में एक बार देखेंगे और उसके साथ साथ जो इंडिया के मेजर पोर्ट्स हैं उसको भी देखेंगे। दोस्तों क्लास करते टाइम आप अपने साथ एक छोटी सी डायरी भी रखिएगा, जहाँ पे मैं जो जो टॉपिक बोल रहा हूँ आप उनको नोट डाउन करिए, ठीक है। क्योंकि जब क्लास ख़त्म हो जाएगी और पीपीटी तो आपको अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन फिर भी वो टॉपिक फिर आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, उससे अच्छा कि अभी अभी साथ में लिखते हुए इसको चलिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, जो मैंने आपको बताया कि ये मराइन कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करने के लिए है, स्पेशली जो बैड वेदर होता है उसमें, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका जो ट्रांसमिटिंग रेडियो है, कम्युनिकेशन सिग्नल्स है, वो इंटरनेट प्रोटोकॉल स्टैंडर्ड को फॉलो करता है। अब वो क्या होता है उसको भी देखते हैं आगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये वेल इन्हेंस्ड रेडियो कम्युनिकेशन है, लेकिन क्या होता है, ये डिजिटल आईपी नेटवर्क को इनेबल करता है कम्युनिकेशन के लिए, और ये दो या दो से ज़्यादा जो एनालॉग रेडियो डिवाइस नेटवर्क्स होते हैं उनको आपस में कनेक्ट करता है, ठीक है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसकी, पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे पांचवा पॉइंट जो है कि वॉइस इंटरनेट प्रोटोकॉल के जैसा ही होता है, लेकिन इसमें ख़ास बात क्या है <clears throat> कि ये टू वे रेडियो कम्युनिकेशन को फॉलो करता है, जबकि वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल है वो टेलीफोन्स वगैरह के लिए है ना, कॉलिंग के लिए है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं दोस्तों अगला स्लाइड। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो होता है दोस्तों हाफ डुप्लेक्स मोड में होता है। इसका मतलब है कि जहाँ पर आप एक दो तीन जितने भी चाहें डिवाइस को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जब कम्युनिकेशन होता है तो एक टाइम पर एक डिवाइस से कम्युनिकेशन होगा, ठीक है। ये पुश टू टॉक मोड पे होता है, यानी कि आपको सिर्फ बटन दबाना और बात करना चालू कर देना है, ठीक है। अब चलिए इसके बाद देखते हैं आगे। यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों रेडियो वेव से रिलेटेड है क्योंकि है ना, तो अब रेडियो वेव के बारे में हम लोग देखते हैं। तो रेडियो वेव की जो फ्रिक्वेंसी होती है 300 गीगाहर्ट्ज़ से 3 गीगाहर्ट्ज़ तक की रहती है, ठीक है। अब इसमें भी दो तरीके की फ्रिक्वेंसी है, है ना, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है और फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन है, ठीक है। अब ये दोनों को भी हम लोग डिटेल में देखेंगे अभी, ठीक है। यहाँ पे देखिए A M and F M are used for transmit data use using the method of modifying a carrier signal, ठीक है। इसको समझते हैं हम लोग ये कैसे काम करता है, ए एम और एफ एम क्या होता है। तो इसका एक चार्ट है दोस्तों, उसको समझेंगे, उस पर समझेंगे तो ज़्यादा आसानी होगी हमको ए एम और एफ एम समझने में। देखिए the first successful audio transmission कब हुआ था ए एम से, एटीन सेवेंटीज़ में, है ना। और एफ एम से कब हुआ है, नाइनटीन थर्टी में हुआ है। एडविन आर्मस्ट्रॉन्ग ने इनको किया था यूनाइटेड नेशन में, सॉरी यूनाइटेड स्टेट में, ओके।
अब जो रेडियो वेव है इसको कैरियर वेव भी बोलते हैं, है ना। इसका फ्रिक्वेंसी और जो फेस होता है वो सेम होता है, ठीक है। जबकि जो फ्रिक्वेंसी मॉड्यूल होता है उसमें क्या होता है, एम्पलीट्यूड और फेज सेम होता है। तो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा है कि यहाँ पे एम्पलीट्यूड सेम होगा फ्रिक्वेंसी वाले में और एम्पलीट्यूड में फ्रिक्वेंसी सेम होगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्रॉस हो रहा है, है ना। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है, बिल्कुल डिफरेंस पूछा जा सकता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये। अब देखेंगे हम लोग ए एम में क्या होता है दोस्तों, इसका जो साउंड क्वालिटी होता है वो पुअर होता है, लेकिन इसका जो ट्रांसमिशन होता है वो लॉन्ग डिस्टेंस पे होता है। जबकि एफ एम में क्या होता है कि बैंडविड्थ जो होता है इसका हायर होता है, बढ़िया क्वालिटी होती है, लेकिन जो इसका डिस्टेंस होता है वो लिमिटेड होता है। आप जानते हैं एफ एम रेडियो जो हम लोग सुनते हैं, अगर आप अपनी सिटी में हैं, मान लीजिए आप दिल्ली में हैं, ठीक है, तो आपको सिग्नल मिल रहा है, पर जैसे आप दिल्ली क्रॉस करेंगे तो वहाँ का सिग्नल आना बंद हो जाएगा, वहाँ की एरिया के एफएम का, फिर आपका जो कनेक्शन है वो दूसरे एफएम का मिलेगा आपको, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि दोनों में साउंड क्वालिटी किसकी अच्छी है और डिस्टेंस किसका ज़्यादा है, ठीक है। फिर फ्रिक्वेंसी की बात यहाँ पे है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों की फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। और जो चीज़ है नॉइज़ को लेकर के, तो ये बहुत, ये ज़्यादा संवेदनशील होता है, जबकि ये कम संवेदनशील है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। अगला है दोस्तों हमारा सिटमैक्स। सिटमैक्स क्या है समझते हैं। सिटमैक्स दोस्तों ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, यानी यानी कि आप समझ लीजिए कि जो नौ सेनाएं होती हैं देशों की, तो तीन देशों की जो जो नौ सेना है उनका जो अभ्यास होता है वो है। इसमें कौन कौन से दो देश शामिल हैं? इसमें शामिल है दोस्तों सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड, ठीक। इसीलिए इसका नाम भी जो है सिटमैक्स। अब देखेंगे आप, एस आई से हो जाएगा हमारा सिंगापुर, इंडिया है ना, टी से हो जाएगा थाईलैंड और मैक्स हो जाएगा मैरीटाइम एक्सरसाइज, ओके। तो आपको याद रखना है। ये कंडक्ट एनुअली होता है, 2018 में स्टार्ट हुआ था और इंडिया इसको वो करी थी, अनाउंस करी थी, ठीक है। और कहाँ पे की थी दोस्तों, कहाँ पे की थी? शांग्रीला डायलॉग में की थी, शांग्रीला डायलॉग में, ठीक है। तो अब हम लोग को शांग्रीला डायलॉग भी देखना है साथ साथ में कि क्या है। देखते हैं दोस्तों थर्ड पॉइंट जो है इसका <clears throat> कि इसका जो एम है वो एम क्या है, <clears throat> तो वही बेसिक एम है, इसमें कुछ खास नहीं जो रहता है कि म्यूचुअल कॉन्फिडेंस डेवलप करना है ना, कॉमन अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना है हमको, ओवरऑल मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करना है इंडो पैसिफिक रीजन में, ठीक है। अब चलिए देखते हैं शांग्रीला डायलॉग क्या है।
अब देखिए दोस्तों सांग्रीला डायलॉग क्या है, इंटर गवर्नमेंटल सिक्योरिटी फोरम है, ठीक है। ये सिक्योरिटी फोरम है, ये हेल्थ फोरम नहीं है। ये किस चीज़ से रिलेटेड है दोस्तों, ये सिक्योरिटी से रिलेटेड है, ठीक है। ये एनुअली होता है, ठीक है। एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है जो इसको वो कराती है। कौन सी है वो? International Institute of Strategic Studies in Singapore, ठीक है। तो आपको याद क्या क्या रखना है कि एक सिक्योरिटी फोरम है, एनुअली होता है, और इसको कंडक्ट कराने के लिए कौन है जो इसका थिंक टैंक है, वो है International Institute for Strategic Studies in Singapore, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हम हम लोगों ने एक डायलॉग देखा तो हम लोग और भी जो डायलॉग है, इंपॉर्टेंट डायलॉग्स हैं, यानी जो संवाद होते हैं, उनको देखेंगे। देखिए दोस्तों पॉइंट नंबर टू देखेंगे अगर सांग्रीला डायलॉग का, तो ये किस बारे में, ये एशिया पैसिफिक रीजन को टारगेट करता है, ठीक है दोस्तों, एशिया पैसिफिक रीजन को। तीसरा है दोस्तों कि इसको अटेंड कौन कौन करता है, तो डिफेंस मिनिस्टर करते हैं, permanent head of ministers and military chiefs of Asia Pacific state. इस पर पीएम इंक्लूड नहीं है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगले डायलॉग्स को। अगला डायलॉग है दोस्तों रायसीना डायलॉग। रायसीना आपको पता है कौन सा एरिया है, नहीं पता है तो गूगल करिए, हमारे भारत से ही रिलेटेड है ये, ठीक है। ये मल्टीलेटरल कॉन्फ्रेंस है, ठीक है। ये किस चीज़ को एड्रेस करता है दोस्तों, तो जो मोस्ट चैलेंजिंग इश्यूज़ हैं ग्लोबल लेवल पर, है ना, उसको देखता है। एवरी ईयर होता है ये। ग्लोबल लीडर्स की जो पॉलिसी है, बिजनेस है, मीडिया, सिविल सोसाइटी है ना, ये कौन होस्ट कौन करता है, न्यू दिल्ली में होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। मल्टी स्टेक होल्डर है, क्रॉस सेक्टोरल डिस्कशन होता है इसमें, है ना, इन्वॉल्विंग हेड ऑफ स्टेट होते हैं, जैसे कि पीएम, पीएम हो गए, राष्ट्रपति हो गए, कैबिनेट मिनिस्टर हैं, लोकल गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी जो है इसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक है। कॉन्फ्रेंस जो है ये होस्ट होता है किसके द्वारा, Observer Research Foundation in collaboration with Ministry of External Affairs, ठीक है दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का इसमें रोल होता है, तो आपको याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है जो कि ये किस चीज़ के बारे में है, ये है दोस्तों एड्रेस करता है मोस्ट चैलेंजिंग इशूज़ जो ग्लोबल कम्युनिटी फेस करती है। क्या क्या हो सकता है, इन्वायरमेंट हो सकता है, टेररिज्म हो सकता है, है ना, इस तरीके के जो इश्यूज़ हैं। और इसको जो होस्ट करता है वो कौन करता है दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स करता है, है ना। चलिए देखते हैं अब आगे दूसरे डायलॉग्स को। अगला डायलॉग है दोस्तों सिडनी डायलॉग। अब सिडनी आपको पता है ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड है। ये किस बारे में है दोस्तों, किसका इनिशिएटिव है, ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट का है, ठीक है। एनुअल समिट होता है, ये किस बारे में, साइबर एंड क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज जो है, ठीक है, उनका जो फॉल आउट होगा तो क्या सिचुएशन बनेंगे वर्ल्ड पे, उसको ये ध्यान में रखता है, ठीक है। तो ये टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड है, ठीक है।
ये किस पे फोकस करता है? न्यू टेक्नोलॉजीज़ पे, और ये कैसे वर्ल्ड अलग अलग कंट्रीज़ को इफ़ेक्ट कर सकती हैं उस पर ध्यान देता है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। बहुत महत्वपूर्ण न्यूज़ है दोस्तों ये वाला, national interlinking of river authority. आपको पता है कि लगातार हमारे यहाँ पे ये चीज़ चल रही है, नदी जोड़ो परियोजना जो है, है ना, तो उसको चलाने के लिए जो संस्था है, जो मेन बॉडी है, जो उसको हेड करती है उस पूरे प्लान को, उसके बारे में है ये। ठीक है, तो जो ये national interlinking of river authority है, ये एक अम्ब्रेला बॉडी है। किस चीज़ के लिए? For all river linking projects के लिए है। ठीक है दोस्तों, ऑल जितने भी हैं हमारे सब, ठीक है। इसको हेड कौन करता है दोस्तों? ये किसके द्वारा किया जाता है? क्या प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया जाता है? नहीं, ये प्रधानमंत्री जी के द्वारा नहीं किया जाता है। ये किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी लेवल के जो अधिकारी होते हैं वो आईएएस ऑफिसर्स ही होते हैं दोस्तों। ठीक है, पर आपको याद रखना कि भारत सरकार में जो अधिकारी सचिव पद पे हैं या उनके समकक्ष हैं वो इसको हेड करेंगे। ठीक है, इससे पहले क्या था दोस्तों? इसके पहले था नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी थी जो इस पूरे प्रोसेस को कर रही थी, पर उसको रिप्लेस कर दिया गया। किसके द्वारा किया गया दोस्तों? इस संस्था के द्वारा किया गया है, national interlinking of river authority के द्वारा। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों, <clears throat> एक, एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस बॉडी है जो प्लानिंग करती है, इन्वेस्टिगेशन करती है, फाइनेंसिंग करती है, है ना। जो भी जितना भी पूरे देश में प्रोजेक्ट चल रहा है रिवर लिंकिंग का, उसको ये ध्यान में रखती है। ठीक है, फंक्शंस क्या क्या है इसके, तो आप देखेंगे coordination with neighbour bordering countries, है ना, and concern states departments and will also have power on issue related the environment, wildlife and forest clearance under river linking projects the legal aspect. मतलब दोस्तों देखिए कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, कितना इंपॉर्टेंट है। जैसा पाकिस्तान है, अगर सिंधु नदी से अगर हम लोग कुछ ऐसा करते हैं कि वहाँ पर अगर हम लोग प्रोजेक्ट अपना ला रहे हैं नदी जोड़ो परियोजना का, तो पाकिस्तान उस पर हो सकता है इशू करे, चाइना करे, है ना, तो उनको उनसे कोऑर्डिनेशन करने का काम ये संस्था करती है। स्टेट्स के भी आपस में दिक्कतें होती हैं, आप जान रहे हैं कि जैसे बहुत सारा आप देखेंगे तो साउथ में तो खास करके जो स्टेट्स हैं वहाँ पर इशू है कि रिवर वाटर डिस्प्यूट वहाँ पर बना हुआ है, तो उनको डील करता है। और सबसे महत्वपूर्ण जो पॉइंट है कि जब नदी जोड़ने की परियोजना चालू होती है तो मान लीजिए अगर यहाँ पे दो नदी बह रही है, है ना, जैसे केन बेतवा रिवर ही है, तो बीच में पूरा पन्ना टाइगर रिजर्व का एरिया पड़ता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो भी फॉरेस्ट क्लियरेंस चाहिए कि पेड़ काटना पड़ेगा, इन्वायरमेंट को क्या डिस्ट्रक्शन होगा, उससे क्या नुकसान होगा, तो उसके लिए जो लीगल परमिशन चाहिए, जो क्लियरेंस चाहिए, है ना, वो सब कुछ यही मैनेज करती है, परमिशन यही अथॉरिटी देती है। तो अच्छा है दोस्तों, क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है हो सकता है कि इसमें एन जी ओज़ बीच में आ जाएं और इससे क्या होता है, देर भी होता है, खर्चा भी बढ़ता है और फिर काम बीच में अटक जाता है। तो सरकार का अच्छा स्टेप है।
अगर आप देखेंगे तो इसको पावर है, किस बारे में पावर है? Raise fund and act as a repository of borrowed fund, है ना। यानी कि जो भी पैसा वगैरह है फंड को राइज करने का काम भी ये करती है, फंड को मैनेज करने का काम करती है ना। फिर देखेंगे तीसरा और क्या पावर है, तो ये स्पेशल पर्पस व्हीकल को भी सेटअप करती है। अब स्पेशल पर्पस व्हीकल क्या होता है दोस्तों, ये कंपनी ही होती है जो कि एक सिर्फ एक स्पेसिफिक काम के लिए डिज़ाइन की जाती है, जिसका काम होता है जैसे कि अब केन बेतवा रिवर प्रोजेक्ट अगर चल रहा है तो उसमें बहुत सारे चीज़ों का क्लियरेंस लेना होगा, सामान खरीदना होगा, लेबर को वो करना पड़ेगा उसमें, है ना। तो वो सारा काम वो कंपनी एक साथ करती है और जब ये काम ख़त्म हो जाएगा तो ये जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है, ये जो कंपनी है, ये अपने आप समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है दोस्तों, इसके फंक्शन को डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों यहाँ पर। चलिए देखते हैं आगे, क्योंकि दोस्तों हमने एक वाटर बॉडी डिस्कस की है अभी, है ना। तो और भी जो वाटर बॉडीज़ हैं भारत सरकार की जो महत्वपूर्ण है उनको हम लोग देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना पड़ेगा। देखिए ये है सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी के बारे में, ठीक है। ये अथॉरिटी दोस्तों section three of environment protection act के अंदर बनी है, ठीक है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये एक स्टैचुरी बॉडी है, है ना, स्टैचुरी बॉडी है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सीधा क्वेश्चन बनता है कि क्या एक स्टैचुरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, है ना, इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको याद रखना है कि स्टैचुरी बॉडी है। इसके फंक्शंस को देखते हैं दोस्तों हम लोग। इसका फंक्शन जो है दोस्तों, exercise of power under section five environment protection act, वो क्या है कि डायरेक्शन इशू करता है ये, किस बारे में ये डायरेक्शन इशू करता है, इस बारे में कि जितने भी मेजर्स लिए जाते हैं sub section two of section three of the act set, यानी कि इसको सिंपल क्योंकि कानूनी लैंग्वेज में थोड़ा समझने में प्रॉब्लम होगा, इसको पावर मिला है इस सेक्शन से, किस चीज़ के लिए कि ये जो सब सेक्शंस हैं इसको ये रेगुलेट करेगा, ठीक है। अब इन सब सेक्शंस में क्या है उसको भी हम लोग आगे देखते हैं। To regulate and control management and development of ground water in the country and to issue necessary regulatory direction for the purpose. तो देखिए दोस्तों, क्योंकि ये ग्राउंड वाटर से रिलेटेड एक अथॉरिटी है, केंद्र सरकार की अथॉरिटी है, तो ये तो बेसिक सी बात है कि जो भी रेगुलेटरी डायरेक्शंस होंगे ये बिल्कुल इशू करेगी वहाँ पर, है ना। यहाँ तक तो आपको समझने में आसान लग रहा होगा, आपको कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं। ये याद रखिएगा कि स्टैचुरी बॉडी है किस किस एक्ट के अंदर है, तो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है, 1986 का बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट भी है ना दोस्तों ये, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे देखते हैं हम।
सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड, ठीक है दोस्तों। इससे पहले हम लोगों ने देखा, क्या देखा, अथॉरिटी देखी दोस्तों, क्या देखा, अथॉरिटी देखी। अब हम लोग क्या देख रहे हैं दोस्तों, बोर्ड देख रहे हैं। तो देखेंगे दोस्तों एक जनरल सी चीज़ आप देखेंगे तो अथॉरिटी जो है वो एक्ट के अंदर सेटअप हो रही है। वहीं जो बोर्ड होता है वो बोर्ड आप देखेंगे यहाँ पे सिंपल ये कहाँ पे ये अटैच्ड है, किसके साथ अटैच्ड है दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्स, ठीक है, यानी जल शक्ति मंत्रालय के अंदर ये अटैच है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, हो सकता है कि आपको आइडिया ना हो, पर आप बोर्ड और अथॉरिटी का अगर आपको मतलब पता है तो आप ईजिली क्या कर सकते हैं दोस्तों, वहाँ पर गेसिंग कर सकते हैं ना, आंसर को सही कर सकते हैं। तो आपको याद रखना है दोस्तों ये किससे रिलेटेड है, ये मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्स से रिलेटेड है, पहली चीज़। आगे देखते हैं दूसरा चीज़ अपन देखेंगे दोस्तों तो ये फंक्शन किस बारे में करता है। <clears throat> तो जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको मॉनिटर करना, प्लान्स को इम्प्लीमेंट करना और इस तरीके के जो काम होते हैं दोस्तों, ये काम बेसिकली बोर्ड ही करता है, ठीक है। तो वही काम भी ये जो ग्राउंड वाटर से रिलेटेड काम है वो ये कर रहा है, ठीक है। इसके बारे में और देखते हैं डिटेल, कब इस्टेब्लिश हुआ था दोस्तों, ये 1970 में इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। उस समय जो था सिचुएशन ये था कि ट्यूबवेल्स वगैरह जो है वो किसके अंदर आते थे, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के, ठीक है। लेकिन बाद में ये इसको मर्ज कर दिया गया किसके साथ, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साथ में, ठीक है। तो ये तो इसकी हिस्ट्री अगर आपको आइडिया रहे तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको इतना याद रखना है कि कौन से ईयर में बना हुआ है, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं। अब दोस्तों कूनो नेशनल पार्क के जो चीते हैं लगातार न्यूज़ में बने हुए हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। कूनो नेशनल पार्क लोकेशन दोस्तों एमपी में है। अब एमपी में जितने नेशनल पार्क है उसको भी हम लोग देखेंगे। तो 13 जो चीते चीतास थे उनको 2022 में लाया गया था, है ना, सितंबर मंथ में। अब कूनो नेशनल पार्क के बारे में थोड़ा सा देखते हैं दोस्तों। ये तो न्यूज़ है कि चीता लाए गए थे साउथ अफ्रीका से और नामीबिया से, ठीक है, अफ्रीकन चीतों को लाया गया था। पर अब कूनो नेशनल पार्क को भी देखते हैं हम लोग। तो इसको डेवलप किया गया था, क्या सोच के किया गया था दोस्तों, कि जो एशियाटिक लॉयंस हैं हमारे, जो कि गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं गुजरात में, उनके लिए एक सेकेंड होम को डेवलप करना है यहाँ पे। उसका कारण क्या है दोस्तों, आप देखेंगे गुजरात का मैप कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे गिर नेशनल पार्क है। तो देखिए दोस्तों सारे एशियाटिक लॉयंस यहीं पे सीमित हैं, लेकिन मान लीजिए कि कुछ ऐसी बीमारी फैलती है, कुछ ऐसा सिचुएशन बनता है कि एक साथ पूरी प्रजाति पे खतरा उत्पन्न होता है, तो अगर हम लोग कूनो नेशनल पार्क में भी उसको अगर सेव करके रखते हैं यहाँ कहीं पे, तो हमारे पास क्या स्पीसीज़ बची रहेगी, है ना। और एक और बात आपको याद होगा शायद, <clears throat> पिछले साल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था ये कि गिर नेशनल पार्क को एक कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस वहाँ फैला हुआ था, जो शेरों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा था, है ना, जानलेवा वायरस था वो, कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस नाम था उसका, ठीक है। तो उस पर्पज़ से कूनो नेशनल पार्क को स्टेब्लिश किया गया था और आने वाले टाइम में हो सकता है कि लॉयंस को यहाँ पे शिफ्ट भी किया जाएगा।
आप देखेंगे दोस्तों जो थर्टीन अफ्रीकन चीता है <clears throat> है ना, एक लार्जेस्ट इंटरकॉन्टिनेंटल एनिमल है जो पूरे वर्ल्ड में है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो दस चीते हम लोग जो है साउथ अफ्रीका से लाए हैं और तीन नामीबिया से लाए हैं, ठीक है। अब चलिए देखते हैं दोस्तों, अब चीता क्योंकि न्यूज़ में तो चीता के बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो अभी हम लोग देखते हैं दोस्तों एशियाटिक चीता के बारे में, ठीक है। एशियाटिक चीता का मतलब होता है कि जो एशिया में पाए जाते हैं। तो अभी तो ये सिर्फ और सिर्फ ईरान में मिल रहे हैं, पहले भारत में पाए जाते थे, पर नाइनटीन फिफ्टी टू में ऑफिशियली इनको एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है। तो ये अभी कहाँ मिल रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ ईरान में मिल रहे हैं, ठीक है। आई यू सी एन स्टेटस इसका देखेंगे दोस्तों, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है दोस्तों, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है। साइट्स, आई यू सी एन, ये सब के बारे में आपको आइडिया होगा, अगर नहीं है तो इसको भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आई यू सी एन दोस्तों एक संस्था है, ठीक है, जो कि स्पीसीज़ को अलग-अलग उसमें रैंकिंग में रखती है कि कौन सी स्पीसीज़ कितने खतरे में है। और साइट्स जो है दोस्तों, ये भी एक संस्था है, एन जी ओ जैसी है, जिसका काम ये होता है कि इसकी भी अपेंडिक्स यानी सूची बनी होती है एक दो तीन चार कि कौन सा ऐसा जानवर है जिसको एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया जा सकता है, है ना, जिसको एक्सपोर्ट नहीं किया जा सकता, जिसको इंपोर्ट नहीं किया जा सकता, इन सारी चीज़ों पे ये वो करता है। मतलब मानिए मानिए कि जो एनिमल्स का जो स्मगलिंग होता है उसको रोकने का काम करता है ये संस्था, ठीक है। चलिए पांचवा ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, they are smaller and paler, यानी कि ये छोटे और पतले होते हैं। किसकी तुलना में दोस्तों? अफ्रीकन चीता की तुलना में, ठीक है। यानी अफ्रीकन चीता होगा थोड़ा बड़ा होगा, उसकी तुलना में एशियाटिक चीता थोड़ा सा छोटा होता है। ह्यूमंस में भी आप देखेंगे तो अफ्रीका के लोग थोड़े से बड़े होते हैं और एशिया के थोड़े से छोटे होते हैं उनके कंपेरिजन में, ठीक है। फिर देखेंगे <clears throat> तो स्मॉलर हेड होता है और लॉन्गर नेक होता है इसका, ठीक है। रेड आइज होती है और काफ़ी हद तक ये बिल्ली का अपीयरेंस ऐसा फील होता है कि बिल्ली आई है, ऐसा लगता है ना। अब चलिए देखते हैं अफ्रीकन चीता को। ये देखिए दोस्तों, ये है अफ्रीकन चीता, ठीक है। इसके बारे में देखते हैं तो ये तो पूरे अभी अफ्रीका के वाइल्ड में प्रेजेंट है, ऐसा कोई इसके साथ दिक्कत नहीं है। हालांकि फिर भी आई यू सी ने इसको वनरेबल रखा है, लेकिन वनरेबल जो होता है वो क्रिटिकल से ऊपर होता है, तो इसके लिए उतना दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों साइट्स के अपेंडिक्स वन में ये भी है और एशियाटिक वाला भी था, ठीक है। They are bigger in size of compare to Asiatic cheetah, जो हमने डिस्कस किया। अब कूनो नेशनल पार्क के बारे में थोड़ा सा दोस्तों हम लोग डिटेल में जाते हैं, थोड़ा सा, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में है, UPSC क्वेश्चन पूछ रही है तो इग्नोर करना ठीक नहीं है इसको, है ना। देखिए दोस्तों, कूनो Palpur is a wild life sanctuary, ठीक है। कौन से ज़िले में दोस्तों एमपी के ये? श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में, श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। सहारा ट्राइब इसमें मिलते हैं। सहारा ट्राइब आपको पता होगा अलग अलग टाइप के वेजिटेशंस होते हैं जो अलग अलग एरिया में पाए जाते हैं। जियोग्राफी में बेसिक में आपने पढ़ा होगा इसको, ठीक है। तो यहाँ किस टाइप का वेजिटेशन मिलता है दोस्तों? सहारा सहारा ट्राइब भी मिलता है। और यहाँ पे जो ट्राइब्स का मतलब है वो जनजाति से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना क्योंकि नेशनल पार्क्स में कौन से ट्राइब रहते हैं, कौन सी रिवर बहती है, UPSC के लिए सब बहुत मतलब बोलना चाहिए प्रिय है, है ना। तो सहारा ट्राइब हो गया यहाँ पे, ठीक है। तीसरा अपन देखते हैं दोस्तों कूनो। कूनो रिवर बहता है, इसीलिए इसको कूनो नेशनल पार्क से आप कूनो रिवर को भी लिंक कर सकते हैं, ठीक है। One of the major tributary किसकी है ये, किसकी सहायक नदी है दोस्तों? चंबल रिवर की है, ठीक है, चंबल रिवर की है, याद रखना है आपको। फिर Kuno park is known for, अब देखिए यहाँ पे स्पीसीज क्या है, नील गाय मिलता है, चीतल मिलता है, सांबर मिलता है, लियोपार्ड, जैकाल, चिंकारा, ठीक है। और यहाँ का अगर आप वो देखें फॉरेस्ट कैसा है, तो ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअल फॉरेस्ट है, ठीक है, थ्रोनी टाइप वेजिटेशन है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, यानी कि उष्णकटिबंधीय, ठीक है, पर्णपाती वन जो होते हैं, ठीक है, वन फॉरेस्ट की भी कैटेगरी होती है, है ना। अगर आपने नहीं पढ़ा है इसको तो आप अपनी डायरी में नोट करिए, आपको दो चीज़ जाके करिए आप। एक चीज़ तो आप ये देखिए दोस्तों कि कितने टाइप्स के अपने ये होते हैं, फॉरेस्ट होते हैं, ठीक है। और दूसरा ये जो रिवर है इसको मार्क करिएगा जाके अपने एटलस में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं दोस्तों जो नेशनल पार्क्स होते हैं, क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं कि इतने सारे नेशनल पार्क हैं यहाँ पे यहाँ पे, पर ये बनता कैसे है, है ना, इसका प्रोसेस क्या है उसको देखते हैं। तो नेशनल पार्क है क्या? तो एक ऐसे एरिया है जो कि सरकार के द्वारा सेटअप किए जाते हैं कंजर्वेशन के लिए। किसके कंजर्वेशन के लिए दोस्तों? प्राकृतिक पर्यावरण के संरक्षण के लिए, ठीक है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है नेशनल पार्क का? To protect the natural natural environment of the area and biodiversity conservation, ठीक है। बहुत बेसिक सी बात है ये, तो जाहिर सी बात है कि होगा ही। यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं है, ठीक है। ह्यूमन एक्टिविटी दोस्तों क्या है यहाँ पर अलाउ नहीं है, आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं है, ठीक है। Boundaries can only be changed by the permission of national board of national board for wild life which is headed by prime minister, ठीक है दोस्तों। तो मान लीजिए कि कोई नेशनल पार्क है, उसका एरिया ये है, अब आपको या तो आप इसको घटाना चाहते हैं या बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको परमिशन चाहिए रहेगा। किसका चाहिए रहेगा दोस्तों? National wild life national board for wild life का चाहिए रहेगा, ठीक है।
अब आप national board for wild life के बारे में जाके पढ़िए दोस्तों, इसको अपनी डायरी में भी नोट करिए। इसको हेड कौन करते हैं दोस्तों? पीएम करते हैं, सीधा पीएम करते हैं दोस्तों, ठीक है। इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण संस्था हो जाता है क्योंकि प्रधानमंत्री इसको सीधा हेड करते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। ये तो हो गया दोस्तों ये वाला पॉइंट। <clears throat> चौथा, पांचवा देखते हैं, national park can be declared both by central government and state governments दोस्तों, ठीक है। यानी कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के पास ये अधिकार है कि वो नेशनल पार्क किसी क्षेत्र को नेशनल पार्क घोषित करें, ठीक है। No alternation of the boundaries of a national park shall be made except on a resolution passed by the state legislature. यानी कि कोई भी अल्टरनेशन नहीं होगा बाउंड्रीज डिसाइड करने में नेशनल पार्क का, तब तक जब तक कि जो विधानसभा होती है ना, विधानसभा एक रिजोल्यूशन पास नहीं करती है। यानी कि स्टेट गवर्नमेंट तो डिक्लेयर करती ही है, लेकिन उसको सपोर्ट चाहिए होता है। किसका चाहिए होता है दोस्तों? सारे विधायकों का। सारे विधायकों से मेरा मतलब है कि वहाँ पे जो भी उपस्थित है, जो भी सामान्य बहुमत होगा विधायकों का, उसके थ्रू होगा, ठीक है। छठवां पॉइंट है दोस्तों, they can not be downgraded to the status status of a sanctuary, यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यानी दोस्तों अगर एक बार कोई जगह किसी एरिया को आपने नेशनल पार्क बना दिया, ठीक है, तो उसको आप फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट नहीं कर सकते, है ना। मतलब कि आप उसका डिमोशन नहीं कर सकते, उसको डाउनग्रेड कर ही नहीं सकते। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप देखेंगे दोस्तों फोर्थ पॉइंट भी कितना इंपॉर्टेंट है, फिफ्थ पॉइंट भी कितना इंपॉर्टेंट है, सिक्स भी कितना इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा ये चीज़ें हम लोग हिंदी मीडियम वाले मिस कर देते हैं, है ना। इंग्लिश मीडियम वाले जो हमारे भाई हैं उन लोगों को कंटेंट मिल जाता है, हिंदी मीडियम वालों को उस तरीके से नहीं अवेलेबल हो पाता है। इसीलिए दोस्तों मैं बार बार बोलता हूँ इस चैनल पे कि दस हज़ार लोग अगर मेंस लिखते हैं तो मुश्किल से पाँच सौ होते हैं जो हिंदी मीडियम के होते हैं। तो फाइनल सिलेक्शन में कहाँ से दिखेंगे दोस्त, हम लोग भी एक्सटेंड हो जाएंगे, अभी क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ को देखते हैं दोस्तों। नेशनल पार्क आपने बेसिक देख लिया नेशनल पार्क का, अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का देखते हैं। <clears throat> अब देखते हैं दोस्तों, अब wildlife sanctuary is an area of nature owned by the government और अ प्राइवेट एजेंसी, ठीक है। यहाँ पे गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों हैं, ठीक है दोस्तों। और पर्टिकुलर स्पीसीज कुछ भी हो सकता है, फ्लोरा हो सकता है और फौना हो सकता है, उसको सेव करने का काम करते हैं। तो नेशनल पार्क में दोस्तों क्या है कि जो होल डाइवर्सिटी होती है उसको सेव करते हैं, जबकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में क्या होता है, कोई स्पेसिफिक फ्लोरा या फोना, यानी कि या तो कोई पेड़ पौधा होगा या कोई जानवर होगा, उसको टारगेट करते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मिस नहीं करना है, मिस नहीं करना है इसको, ठीक है। दूसरा देखेंगे दोस्तों, नो बाउंड्रीज आर डिफाइंड, ठीक है, यानी कि इसकी बाउंड्री ऐसा डिफाइन नहीं होती कि यहाँ तक है, ठीक है।
इसको याद रखना, क्योंकि जब ये ऑप्शन में आएगा तो आपको लगेगा कि यार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो कोई तो एरिया होगा, कहीं तक तो होगा कि ये फिक्स है, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आपको पॉइंट नंबर टू याद रखना है, स्टार मार्क करके याद रखिए दोस्तों इसको। तीसरा देखिए दोस्तों, they are declared by both central and state government, जैसा कि नेशनल पार्क में होता है, ठीक है। They can be upgraded to the status of national park, ठीक है, but a national park can not be downgrade to wild life sanctuary, यानी कि कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको हम लोग बाद में नेशनल पार्क बना सकते हैं, लेकिन नेशनल पार्क को हम लोग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों, याद रखना है पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब दोस्तों कुछ नेशनल पार्क न्यूज़ में हैं जो नए बने हैं उनको हम लोग देखते हैं। तो आसाम गवर्नमेंट है, आपको पता है स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो भी नेशनल पार्क डिक्लेयर कर सकती है, अभी हमने तुरंत पढ़ा है। तो उसने देहिंग पटकाई को, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था Dehing Patkai wild life sanctuary, उसको सेवेंथ नेशनल पार्क बना दिया अपने स्टेट का, ठीक है। इससे पहले छः थे, इनके ऐड होने के बाद, देहिंग पटकाई के ऐड होने के बाद टोटल सेवन हो गए हैं दोस्तों। चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं। पहले उससे पहले थोड़ा सा इसका बेसिक समझ लेते हैं कि ये जो देहिंग पटकाई है, क्या इसका लोकेशन है, कैसा इसका वेदर है, क्या फ्लोरा फोना क्या है, इसका सब समझते हैं। तो देखेंगे दोस्तों, तो ये जो है देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व जो है, है ना, इसमें है ये, ठीक है। ये क्या करता है दोस्तों, कोल और ऑयल से रिच एरिया है दोस्तों, ठीक है। कोयल और ऑयल से मतलब मान के चलिए कि नेशनल पार्क में अगर आपको खनिज संसाधन में मिल रहा है तो हमेशा क्लैश रहता है कि हम लोग वहाँ पे खनन करें कि ना करें, है ना, लगातार चीज़ें वैसी चलते रहती हैं, ठीक है। इसीलिए आपको ये पॉइंट याद रखना है। तीसरा आप देखेंगे, it is the only sanctuary in India which is home of seven different species of wild life cats, यानी कि ये एकमात्र दोस्तों, एकमात्र ऐसा सेंचुरी या नेशनल पार्क है जिसमें अलग-अलग प्रकार की जो सातों बिल्लियाँ होती हैं भारत में, ठीक है, वो एक साथ मिलती हैं यहाँ पे। कौन-कौन सी वो बिल्लियाँ देखें, टाइगर, लियोपार्ड है, क्लाउडेड लेपर्ड है, लेपर्ड कैट है, गोल्डन कैट है, जंगल, जंगल कैट है और मार्बल कैट्स हैं, ठीक है दोस्तों। याद रखना है आपको क्योंकि बहुत स्पेसिफिक फैक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आसाम के जो बाकी के छः नेशनल पार्क थे वो कौन-कौन से थे। रायमोना था, काजीरंगा था, मानस, नामेरी, ओरांग और डिब्रू सैखोवा। अब दोस्तों अगर आपको, अगर आप नए हैं इस तैयारी में UPSC के, है ना, या पुराने भी हैं लेकिन बार-बार कंफ्यूजिंग होता है एग्जाम टाइम, आप बार-बार भूल जाते हैं कि इंडिया में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं, कौन से स्टेट में है, तो हमारे ही चैनल पर मेरी ही एक ट्रिक वाली वीडियो है, ठीक है, आप उसको देखिएगा। निमोनिक्स है, ट्रिक के हिसाब से 29 ट्रिक से 29 स्टेट्स पूरे कवर हो जाते थे उसमें, ठीक है, सब कुछ है, यूटीज़ भी कवर हो जाते हैं, तो उसको देख लीजिएगा, तो ये वाला कन्फ्यूज़न आपका ख़त्म हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अब हम लोग दोस्तों कुछ जो स्पेसिफिक नेशनल पार्क्स हैं असम के उसको भी देखते हैं। तो आप देख रहे हैं दोस्तों हमने कहाँ से स्टार्ट किया, हम, हमने, हमने पहले चीता को लिया, ठीक है। चीता से हम लोग कहाँ पे आए दोस्तों, कूनो नेशनल पार्क पे आए। कूनो नेशनल पार्क से दोस्तों हमने नेशनल पार्क्स को देखा, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को देखा कि वो कैसे बनते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा दोस्तों कि जो नए नेशनल पार्क बने उनको देखा, और नए नेशनल पार्क में फिर आसाम के छः नेशनल पार्क देखे और उसमें सब एक नेशनल पार्क ये देख रहे हैं, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं हम लोग कितना ज़्यादा इंटरलिंक करके पढ़ रहे हैं चीज़ों को, ठीक है। इतना सारा कंटेंट एक साथ एक जगह पर मिल रहा है दोस्तों, ध्यान से देखिए, अच्छे से करिए, एग्ज़ाम क्लियर करिए दोस्तों, फोड़िए एकदम ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है। देखिए दोस्तों द जो रायमोना नेशनल पार्क है, ठीक है, क्या इंक्लूड है इसमें, नॉर्थन पार्ट ऑफ जो है इसका रिपू रिजर्व है, ठीक है, रिपू रिजर्व फॉरेस्ट, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, रिपू रिजर्व फॉरेस्ट कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सा नेशनल पार्क है जहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है। वेस्टर्न जो पार्ट है इसका वहाँ पे मानस नेशनल पार्क है दोस्तों। Manas national park most important national park है, ठीक है, पता होना चाहिए आपको। तो यहाँ पर आपको ये दो लोकेशन याद रखने हैं, रिपू रिजर्व और मानस नेशनल पार्क, ठीक है। आप देखेंगे फेमस किसके लिए, गोल्डन लंगूर के लिए दोस्तों, इंडेमिक स्पीसीज है गोल्डन लंगूर, है ना। यहाँ पे एशियन एलिफेंट मिलता है आपको, रॉयल बंगाल टाइगर मिलता है, क्लाउडेड लेपर्ड है, इंडियन गौर है, wild water buffalo, spotted deer है, hornbill, various species of butterflies, birds, plants, orchids. अब दोस्तों ये सब याद कैसे होगा, कैसे याद होगा, है ना दोस्तों, याद होगा एक दो बार वीडियो को देखिए, एक दो बार आप पीपीटी को देखेंगे, ठीक है, नोट्स को देखिए, रिवाइज करिएगा, दो तीन बार में आपके दिमाग में सेट हो जाता है। क्योंकि अगर गोल्डन लंगूर यहाँ मिल रहा है ना, है ना, ये नॉर्थन एरिया जो है अपना, ठीक है, अगर यहाँ पे मिल रहा है, यहाँ कहीं पे मिल रहा है, तो वो आपको ऐसा नहीं कि फिर वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, है ना, केरला में मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। सबका अपना अपना स्पेसिफिक जगह है। अभी स्टार्टिंग है तो आपको थोड़ा कन्फ्यूज़न हो सकता है, जैसे जैसे आप और स्पीसीज़ को देखेंगे तो रिलेट करना आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। आगे देखते हैं, अब आई यू सी एन स्टेटस क्या है डिफरेंट एनिमल्स का। अब डिफरेंट एनिमल्स में दोस्तों जो बेसिकली हिरन होते हैं ना, तो हिरन में आपको पता है चीतल है, बारहसिंगा है, सांबर है, हंगुल है, मस्तूरी मृग है जिसको वो बोलते हैं अपन <clears throat> मस्क डियर बोलते हैं, कस्तूरी होता है जिसमें, ठीक है। तो उसके देखते हैं, चीतल जो है दोस्तों लिस्ट कंसर्न है, है ना, स्टेट एनिमल है तेलंगाना का। बारहसिंगा वनरेबल है, फाउंडेड इन एमपी और यूपी में, और यहाँ का ये स्टेट एनिमल है। सांबर जो है वनरेबल है, स्टेट एनिमल है ओडिशा का, ठीक है, याद रखना है। और देखते हैं हंगुल जो है दोस्तों इंडेंजर्ड है, कहाँ मिलता है, grassland of Terai. Grassland of Terai कहाँ पे है दोस्तों, कहाँ पर है बताइए। <clears throat> देखिए ये सब जो एरिया है ना, है ना, ये कौन सा एरिया, असम के नीचे वाला, यहाँ पर मिलता है ये, ठीक है।
ये हॉग डियर है, सॉरी मैंने हंगुल बोला था इसको, हॉग डियर मिलता है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, ग्रासलैंड ऑफ तराई में। हंगुल जो होता है दोस्तों, हंगुल मिलता है दाचीगामा नेशनल पार्क में। क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। <clears throat> फिर है शंघाई या ब्राउन एंटीलेट डियर, इंडेंजर्ड है, स्टेट एनिमल ऑफ मणिपुर, है ना। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में मिलता है। अब दोस्तों केबुल लामजाओ नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक अकेला ये जो है नेशनल पार्क है, तैरता हुआ नेशनल पार्क इसको बोलते हैं, चारों तरफ इसके वाटर है, बीच में नेशनल पार्क है, ठीक है। तो दोस्तों हिरन के छः प्रजातियों को हमने देखा, एक साथ देखा है, एक साथ इनको याद करिएगा ताकि कन्फ्यूज़न ना हो आपको फिर, ठीक है। और हो सके तो एक छोटा सा ऐसा आप आउटलाइन मैप लीजिए और उसमें मार्क कर दीजिए कि कौन सा हिरन जो है वो कहाँ पे मिलता है, ठीक है। आसान रखना होगा आपको, फिर याद जो होगा याद आप आसानी से रख लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों कुछ न्यूज़ साइट्स हैं, किस बारे में है, ये है प्रोजेक्ट लाइन के बारे में, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो है, हम मैंने आपको बताया जो कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहाँ पे चीते आए थे दोस्तों, देखिए सारी चीज़ें अभी तक इंटरलिंक करके चल रही है, ठीक है। उसको आइडेंटिफाई किया गया था प्रोजेक्ट लायन के लिए, जो प्राइम मिनिस्टर ने कब लॉन्च किया था, 15 अगस्त 2020 को। अब इसमें है क्या दोस्तों कि छः नए साइट्स ऐड किए हैं, यानी कि जो शेर है हमारे एशियाटिक लॉयंस हैं, सिम्बा है, उसको हम लोग छः अलग अलग जगह पे लोकेट करेंगे, ठीक है, कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अलावा, ठीक है। तो वो कौन कौन सी साइट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट साइट्स हैं दोस्तों, देखना पड़ेगा ध्यान से। माधव नेशनल पार्क मध्य प्रदेश एक, Sitamara wildlife sanctuary Rajasthan, Mukundra hill tiger reserve Rajasthan, Gandhi Sagar wildlife sanctuary Madhya Pradesh, ठीक है, कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी राजस्थान और Jessore Balram Ambaji wildlife and adjoining landscape Gujarat. तो दोस्तों अब इसको याद कैसे रखेंगे अपन, इसको दोस्तों याद रखेंगे सिंपल वही है, एक आउटलाइन मैप बनाना है और एशियाटिक लॉयंस के लिए जो प्रोजेक्ट लाइन के तहत एरिया बना है उसको आपको मार्क कर देना है कहाँ कहाँ पे है, ठीक है। तो आपको याद रखना बहुत आसान होगा आपके लिए फिर, क्योंकि ऐसे आप याद करेंगे लेटर्स को तो लेटर्स आपस में कंफ्यूज हो जाएंगे, और जो पिक्चर्स होते हैं दोस्तों उसकी मेमोरी थोड़ी ज़्यादा रहती है याद रखने की, और अपने हाथ से ड्रॉ करके मार्क करेंगे तो और ज़्यादा वो इम्पैक्ट पड़ता है माइंड पे, वो चीज़ें ज़्यादा टाइम तक याद रहती हैं। ये तो फिर तारे ज़मीन जैसा हो जाएगा, सब कुछ मिक्स हो जाएगा आपस में, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों प्रोजेक्ट लाइन के अंदर जो मैंने आपको बताया कि सिक्स न्यू साइट्स बनी है, तो ठीक है, बट अब प्रोजेक्ट लायन है क्या वो भी तो जानना पड़ेगा ना। तो ये प्रोग्राम मैंने बताया दोस्तों <clears throat> एशियाटिक लॉयन को कंजर्वेशन के लिए लॉन्च किया गया है। प्राइम मिनिस्टर ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को इसको लॉन्च किया था, ठीक है। हैबिटेट डेवलपमेंट के बारे में है <clears throat> कि लॉयंस के लिए नई जगह बनाई जाए, है ना, ताकि वो और ज़्यादा सुरक्षित तरीके से रह सकें, ठीक है।
उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे वर्ल्ड क्लास रिसर्च वगैरह के लिए भी यहाँ पे फैसिलिटी रहेगी। और जो the project will also be addressing the human wildlife conflict, यानी कि क्या होता है दोस्तों, आपने देखा होगा कई बार, क्योंकि मैं आपने सुना होगा न्यूज़ में कई बार कि जानवर घुस गया ह्यूमंस के एरिया में, हाथी घुस गए, है ना। और क्या होता है उससे कि जानवर जानवर की भी जान जाती है और ह्यूमंस की भी जान जाती है। तो उस चीज़ को भी टारगेट करता है प्रोजेक्ट लायन की जो ऐसी चीज़ें हैं वो ना हो, है कि नहीं। तो चलिए देखते हैं अब आगे। प्रोजेक्ट लायन आप समझ गए होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एग्जाम में आप बोलेंगे कि आ रहा है तो मैं बोलूँगा हाँ कंफर्म आ रहा है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं। The wild life institute of India along with the Gujarat forest department will implement this project. यानी कि इसको कौन इम्प्लीमेंट करेगा दोस्तों? डब्ल्यू आई आई किसके सहयोग से करेगी? गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सहयोग से करेगी, क्योंकि गिर नेशनल पार्क में ही मिलते हैं अपने एशियाटिक लॉयंस तो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए wild life institute of India, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे आगे, ठीक है। अब दोस्तों क्योंकि एशियाटिक लॉयन के बारे में अब हम लोग पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में भी डिटेल में देखते हैं कि क्या है ये। तो ये अफ्रीकन लॉयन से थोड़े से छोटे होते हैं, अभी गिर नेशनल पार्क में है प्रेजेंटली, ठीक है। अब national park, Gir national park, तो अब इसके अंदर कौन कौन से एरिया आते हैं गिर में? तो Gir national park, Gir sanctuary, Pania sanctuary और मिथियाला सेंचुरी, ठीक है। तो ये चार जो है इसको आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाएगा गिर में प्रोटेक्टेड एरिया कौन कौन सा है, चार ऑप्शन आ जाएंगे। या पनिया सेंचुरी अलग से होगा और वहाँ पे हंगुल के बारे में पूछा होगा कि हंगुल पनिया में मिलता है, तो आपको पता है कि हंगुल मिलता कहाँ है? हंगुल मिलता है जम्मू और कश्मीर में, और पनिया कहाँ है? पनिया है गुजरात में, ठीक है। तो उस हिसाब से ऑप्शन हो जाएगा गलत। समझे कैसे इंटरलिंक करके करना है आंसर, है ना। कोई तुक्केबाजी वाला बात नहीं है, जो आपका नॉलेज है उसका एप्लीकेशन है ये, ये तुक्का नहीं है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों प्रोटेक्टेड स्टेटस क्या है एशियाटिक लॉयन का, इंडेंजर्ड है, ठीक है। साइट्स में अपेंडिक्स वन में है ये। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यानी जो भारत सरकार का है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, उसकी अनुसूची एक में है ये। उसके बारे में भी आपको पढ़ना है दोस्तों, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या है, इसको भी अभी हम लोग देखेंगे डिटेल में, ठीक है। और जो अलग अलग शेड्यूल्स हैं one two three four five six, और अभी क्या है अपडेट आ गया उसका वन टू थ्री फोर हो गया वो, ठीक है, तो उसको भी देखेंगे। देखिए मैंने आपको बताया था ना कि कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस जो था इफेक्ट कर रहा था, तो यहाँ पे देखिए कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस जो है अफेक्टिंग टाइगर एंड लॉयंस, याद रखिएगा इसका नाम है किससे रिलेटेड है, मेजरली लॉयंस से रिलेटेड है, ठीक है। अब <clears throat> देखते हैं इनका जो सेंसस हुआ था, यानी कि जनगणना तो ह्यूमंस की होती है, शेर गणना बोल सकते हैं आप, ठीक है। कब हुआ था, इनकी गणना कब हुई थी, दो हज़ार बीस में हुई थी, ठीक है। और गणना से इनकी ये पता चला हमको कि इनके जो नंबर्स है उसमें इंक्रीज़ हुआ है, है ना। इससे पहले वाले में पाँच सौ तेईस थे, अब कितने हो गए, छः सौ चौहत्तर हो गए हैं दोस्तों, छः सौ चौहत्तर हो गए हैं, यानी बढ़े हैं, ठीक है। तो अच्छी बात है ये हमारे लिए।
ठीक है। <clears throat> इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपको बोलूँगा कि आप करना, ये बताइए कि एशियाटिक लॉयंस का जो सेंसस होता है वो कितने साल में होता है। जैसे हमारा 10 साल में होता है ह्यूमंस का, है ना, और जो डॉल्फिन्स होती है गैंगेटिक डॉल्फिन्स, उनका एवरी ईयर होता है। हाथी, टाइगर, इन लोगों का, हाँ, टाइगर का 4 साल में होता है, ठीक है। तो जो एशियाटिक लॉयंस हैं उनका कितने साल में होता है, कमेंट में दोस्तों आंसर दीजिएगा, ठीक है। पहली क्लास है दोस्तों, ऐसी 100 क्लास आएंगे, सोचिए कितना सारा कंटेंट इंटरलिंक होके साथ में आपका कवर होने वाला है, ठीक है। तो साथ में बने रहिए बस, बिल्कुल अच्छे से कन्फ्यूज़न हो बताइए, ठीक है। चीज़ों को इतना टफ इंग्लिश भी नहीं है, पूरा हिंदी में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम होगा बताइएगा, है ना, उस पर हम लोग बात करेंगे। अपना टारगेट दोस्तों क्लियर है, मई 26, ठीक है, 26 मई को फोड़ के आना है बस, ठीक है। और इस बार हिंदी मीडियम से हमारा टारगेट यही है दोस्तों कि हम लोग कम से कम दोस्तों 2000 मेंस के लिए करें, है ना, कि हमारे 2000 दोस्त मेंस लिखें, ताकि फाइनल रिजल्ट में हमारा नंबर बढ़े। जो हमारे भाई हैं गांव से आते हैं, छोटे शहरों से आते हैं, हिंदी मीडियम से पढ़े हैं, जो उनका डीमोटिवेशन हो रहा है, जो उनका हिम्मत टूट रहा है, वो हमको टूटने नहीं देना है दोस्तों, ठीक है। चलिए अच्छे से पढ़िए, सब कुछ आप लोगों के ऊपर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।